हेलो फ्रेंड्स आप सबीका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल स्वाम क्लासिस में दोस्तो दिल्ली पुलिस का MTS का मल्टि टास्किंग इस्टाप का जो पेपर हुआ है आज 19 डिसंबर को उसको में क्या कोश्चन्स आये हैं आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि हम पूरा दिल्ली पुलिस MTS के पूरा पेपर जितने भी होएंगे सब को आपको प्रोवाइड कराने की कोशिस करेंगी 1718 तारिक को जो एक्जाम हुआ था उसकी वीडियो हमने अपने चैनल पर डाले हुए हैं आप हमारे चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं इसका आई बटन आपको कोर्नर पर मिल जाएगा वहाँ से भी आप महाँ पर चैनल पर पहुंच सकते हैं देखे दोस्तों इस्टार्ट करते हैं कोश्चन कोश्चन जो पहला कोश्चन था राष्ट पती पर महाभियोग किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है ये कोश्चन आया था तो दोस्तों मैं आपको बता दू समीधान में अनुच्छेद 61 राष्ट पती पर महाभियो है हमारे समीधान में उच्छे दीकसर राष्टपती पर महाभियों की आगय देता है नेस्ट कोस्चन देखते हैं नेस्ट कोस्चन है कोस्चन नमबर टू गोली चलाने पर धक्का लगता है क्यों ऐसा क्यों होता है कि गोली चलाने वाले को धक्का लगता है तो दोस्तों मैं पता दूँ इसका जो region है वो है क्रिया पर्तिक्रिया का निया है रियक्सन एंटर रियक्सन लो और इसको दिया था Newton ने से Newton का third law भी बोला जाता है Newton का 3 यấं भी इसको कहा जाता है नैस्ट question देखते है नैस्ट question क्या था question number 3 आवत्सानी का पहला ततव कोंचा है आवज सानी का पहला तत्व पूछा गया था कि आवज सानी का पर्थम तत्व कौन सा है तो आवज सानी का जो पहला तत्व हो है हाइडोजन हाइडोजन आवज सानी का पर्थम तत्व है और इसका जा अटोमिक नंबर है वो है एक इसका परमाणू करमांग के एक है तो भारत के बिसमार कोन कहलाते हैं तो आपको मैं बता दूं भारत को रियासतों को एक करने वाला यानि एक भारत जिसक ने संपूर्ण भारत दिया जिसने सब रियासत को मिला दिया है एक बनाया हमारे सरदरवाल लभाई पटेल सरदरवाल लभाई पटेल को भारत का बिसमा पानी-पत की तिर्ते लड़ाई पानी-पत की तिर्ते लड़ाई कब होई थी तो दोस्तो जो मैं आपց बत बदो पानी-पत की तिर्ते लडाई उती उस 1761 से ध कर द नहीं ओर यह थिमराठो एवं एहमासा इपदाली के हिच में और इप द मिजह होई थी ंस यूध में हरा गए था तो इसका जो सही आंसर वर वे बैस वह आई सुन मेर कोगा था और यह लिखा थो यह लिख था किसी Casey लगय को सुरा ने रच्ट कोस्च्छन देख नेक्ते हैं धो्ड की नमबर साथ से डिशकन करते हैं ब्रौन से हैं अई था प्र्राथमिप रंग वो होते हैं जो किसी से प्राप्त नहीं किये जा सकते और जित्यक रंग वो होते हैं जो प्रात्मिक रंग से प्राप्त किये जाते हैं प्रात्मिक रंग है लाल हरा था निला तरह जो प्रात्मिक रंग वो होते हैं जो प्रात्मिक रंग से प्राप्त किये जाते हैं नेस्ट कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं कोश्चन नमबर आठ था गाड़ी की हेडलाइट में कौन सा दर्पन प्रियोग की जाता है गाड़ी की हेडलाइट में किस दर्पन का प्रियोग की जाता है तो दोस्तों गाड़ी की मेन हेड लाइट में प्रियोग के जाता है आउतल दरपन का Next question देखते हैं काजी रंगा नैसन पार्क कहां पर इस्थापित है काजी रंगा नैसन पार्क इस्थित है असम में और ये जो पार्क इस्थित है एक गैंडा एक शिंग वाले गैंडा के लिए जाना जाता है एक शिंग वाले गैंडा के लिए जाना जाता है और ये असम में इस्थित है काजी रंगा नैसन पार्क इस्थित है अधिक वैल singer छेहितक क्यांति शोनाने क्या नेस्ट कोस्चिन है गर्वाइस है Haha तो दोस्तों ध्यां को महलो का सहर यह थिसे कहलाता है को प्तवियन इन स्थीं कि जुरूर प्रेखे जाईएगा प्रिक्न स्थीं है इस तरह कहने सिलिकिन वैली कहां पर इस्तिताई ये सभी आप चीज पढ़ कर जाएगा इस तरह का कोश्चन भी लगाता पूछा जा रहा है तो कोश्चन देखते हैं इलावा 11 क्या है घड़ी समय थर्मामेटर ताप थर्मामेटर के लिए क्या ताप यूज होगा और आप मैं इस कोश्चन की बात करो तो घड़ी समय मापने के लिए प्रियोग की जाती है और थर्मामेटर प्रियोग की जाता है ताप मापने के लिए यानि नॉर्माली कोश्चन पूछ जा रहे हैं ज्यादा डीपली नहीं है कोश्चन बारे की आगर हम बात करें तो KP 11,16 TM को क्या कहेंगे तो KP जैसे आप जानते हैं 20 के 11 नंबर पर है P 16 नंबर पर है ऐसे 20 नंबर पर होगा RM 13 नंबर पर होगा इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 20, 13 तो दोस्तो इस तरह के कोश्चन्स हैं मैं अगर आपको बता दू, questions आपको कैसे पढ़ कर जाने हैं, तो सबसे पहले आप ध्यान दे, किसी भी तरह की ज़्यादे hardly ना पढ़े, normal type के question आ रहे हैं, देखें, next question पर गर मैं discuss करों, तो next question था, जल का pH क्या होता है, तो दोस्तों मैं आपको बता दू, जल का pH, जो सुद जल होता है, सुद जल का pH साथ होता है, और जिस वस्तों का pH साथ होता है, वो कुछ भी होता हो, ना तो ASIC होता है, ना बेसिक होता है, वो क्या होता है, उबेधर्मी होता है, यानि वो ना ही छारिया होता है, ना ही अमलिया होता है, तो जो सुद्र जल होता है उसका pH 7 होता है और आपको एक चीद हो ध्याँ दे जिसका pH 7 से कम हो वो icing माने जाते है और जिसका pH 7 से जदा होता है वो basic माने जाते है तो सुद्जल के बारे में बात थी, सुद्जल का प्याच होता है साथ नेस्ट कोस्टन था कुका का अंदोलन किसके द्वारा चलाए गया था कुका अंदोलन किसके द्वारा चलाए गया था ये कोस्टन इंप्रोटेंट है जो कुका अंदोलन चलाए गया था आक्सीन पोदो की विरद्धी के लिए जो हार्मोन जिम्मेदार होता है वो है अपका आक्सीन आक्सीन के कारणी पोदो में विरद्धी होती है नेस्ट कॉस्चन देखते हैं कॉस्चन नमबर था अठारे एस्बी आई के सीयो कौन है यानि स्टेट बेंट ओप इंडिया के चीप एग्जुकिटिव ऑफिसर सीयो कौन है तो दोस्तों यहां से मैं आपको बता दूँ आप ये चीज करिएगा कि जितने ज़्यादा स्टेट हैं उनके रजजपाल, मुक्खे मंतरी और बड़ी बड़ी संस्थाओं के सीयो को जरूर याद कर लिजगा क्योंकि ये 17 तारीक में भी एक्जा में पूछा गया था, 18 मे निर्वाचित होएं, अगर हम पेपर की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दू, 90 मिल रही है पेपर को करने के लिए और किसी तरह की कोई निगेटिव नहीं है, आपको सही कोश्चन के लिए सही नंबर मिलने वाला है, नहीं आपको कोई नंबर कटने वाल आए, तो इस तरह कि बिलकुल उसमें ना रहे कि ज़्यादा एडवांस चीज़े आ रही है, नॉर्मल पेपर आ रहा है, सिंपल पेपर आ रहा है, आपके लेवल का एक्जाम आ रहा है, यानि हम कह सकते हैं, मल्टि टास्किंग स्टाप का गुरूब डी का एक्जाम है, तो उसी लेवल से एक्जाम पूछा जा रहा है, अगर आपने RRB गुरूब डी के एक्जाम दिया होगा, तो RRB गुरूब डी के एक्जाम का 60% ही ये एक्जाम हो रहा है, RRB गुरूब डी के एक्जाम से काफी इजी है ये एक्जाम, क्योंकि हमें जो कोश्चन मिले हैं, य इन्होंने एक्जाम दिया है उन अभ्यरत्यूंसे ये कोश्चन हमें मालूम पड़े हैं और हम accuracy के साथ आपके लिए कोश्चन लेकर आए हैं इसमें कोई कोश्चन में गरवरी नहीं है सही कोश्चन है दोस्तो आप ने अगर ये एक्जाम दिया है तो आप हमें कमेंट बोक् एक्जाम की तयारी नहीं करनी है नौर्मल कोश्चन आ रहे हैं आप देख रहे होंगे तीन दिन से लगादार एक्जाम को किस तरह के कोश्चन पूछे जा रहे हैं दोस्तो अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब जरु लिजेगा वीडियो का लाइक झाल को झाल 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 झाल